नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HIMACHAL SUCCESS BOOK में। इस सेशन में हम फाइनेंशियल ईयर 2023-24 यानी कि वित्तीय वर्ष 2023-24 के Himachal Pradesh के बजट के MCQs डिस्कस करेंगे। पूरी की पूरी जो डिस्कशन है हमारी ये एमसीक्यू बेस्ड रहेगी, इसमें क्वेश्चन हमारे हम डिस्कस करेंगे। और जो सेशन की जो पीडीएफ है वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, Chief Minister Sukhwinder Singh Sukhu has presented a budget of how much crore for the financial year 23-24? मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए कितने करोड़ का बजट पेश किया है? ये जो बजट है हमारा ये है तिरपन हज़ार चार सौ तेरह करोड़ रुपए का। याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तिरपन हज़ार चार सौ तेरह करोड़ रुपए का बजट पेश किया गया है मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के द्वारा। और जो बजट पेश किया गया वो किया गया सतारह मार्च को। ये भी याद रखिएगा कि जो बजट जो है वो सतारह मार्च दो हज़ार तेईस को पेश किया गया। अच्छा, ये बताइएगा कि जो पिछली बार बजट पेश किया गया था 2022-23 का, वो कितना बजट था, वो उसकी एलोकेशन कितनी थी, वो कितना बजट था पेश किया गया था उस समय के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के द्वारा। इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा। तो अभी हमने डिस्कस किया जो बजट है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए वो तिरपन हज़ार चार सौ तेरह करोड़ रुपये का पेश किया गया है। और इसमें जो हमारी रेवेन्यू रिसिप्ट्स होंगी यानी कि राजस्व प्राप्तियाँ होंगी वो होंगी सैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए की, ये एस्टिमेटेड है। और जो हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा यानी कि राजस्व व्यय होगा वो होगा बयालीस हज़ार सात सौ चार करोड़ रुपए का। रेवेन्यू डेफिसिट यानी कि राजस्व घाटा जो होगा वो एस्टिमेटेड है चार हज़ार सात सौ चार करोड़ रुपए का। और जो हमारा राजकोषीय घाटा है यानी कि फिस्कल डेफिसिट है वो नौ हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए का होगा। और ये जो फिस्कल डेफिसिट है ये हमारी जीडीपी का लगभग फोर पॉइंट सिक्स वन परसेंट होगा। इसके अलावा ये भी डिस्कस किया गया कि अगर मान लो आप बजट में से सौ रुपये खर्च करते हैं तो उन सौ रुपये को कहाँ कहाँ खर्च किया जाएगा। जैसे कि जो सौ रुपये खर्च किए जाएंगे उनमें से जो छब्बीस रुपये हैं वो सैलरी में खर्च किए जाएंगे, सोलह रुपये जो हैं वो पेंशन में खर्च किए जाएंगे, दस रुपये जो है वो इंटरेस्ट पेमेंट में खर्च किए जाएंगे, दस रुपये जो हैं लोन रीपेमेंट में खर्च किए जाएंगे और नौ रुपये जो हैं जो भी ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ग्रांट पे करने के लिए खर्च किए जाएंगे। और बचेंगे उनतीस रुपये, उन्हें जो है अदर एक्टिविटीज़ जैसे कि कैपिटल वर्क वगैरह में और डेवलपमेंट कार्य में वहाँ पे खर्च किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम इंडिविजुअल सेक्टर में देखें, जैसे कि आपके पास जो हेल्थ सेक्टर है यानी कि स्वास्थ्य क्षेत्र है, उसके लिए तीन हज़ार एक सौ उनतालीस करोड़ रुपये का जो बजट रखा गया है। एजुकेशन सेक्टर शिक्षा क्षेत्र के लिए आठ हज़ार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए रखे गए हैं। टेक्निकल एजुकेशन यानी कि तकनीकी शिक्षा के लिए तीन सौ इक्यासठ करोड़ रुपए रखे गए हैं। रूरल डेवलपमेंट एंड पंचायती राज इसके लिए जो है एक हज़ार नौ सौ सोलह करोड़ रुपए रखे गए हैं। और जो हमारा social security, welfare of women, child and other weaker section यानी कि महिला, बाल एवं अन्य कमजोर वर्गों की सामाजिक सुरक्षा के लिए और उनके कल्याण के लिए दो हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपए जो है ये रखे गए हैं। ये जो है एलोकेशन जो है ये सेक्टर वाइज रखी गई है और इसके ऊपर आगे जो एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे।
What is the proposed outlay for the scheduled caste development programme for the 2023-24? 2023-24 के लिए अनुसूचित जाति विकास कार्यक्रम के लिए प्रस्तावित परिव्यय क्या है? तो ये जो परिव्यय रखा गया है, आउटले रखा गया है, मतलब कितना बजट इसके लिए रखा गया है, वो है 2399 करोड़ रुपए। इसके अलावा जो हमारा राज्य विकास बजट है यानी कि स्टेट डेवलपमेंट बजट है, उसके लिए 9524 करोड़ रुपए रखे गए हैं। अनुसूचित जाति विकास कार्य कार्यक्रम जो कि अभी हमने डिस्कस किया, शेड्यूल्ड कास्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसके लिए 2399 करोड़ रुपए रखे गए हैं। ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि जनजातीय विकास कार्यक्रम के लिए आठ सौ सत्तावन करोड़ रुपए रखे गए हैं। और जो हमारा बैकवर्ड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम है, पिछड़ा क्षेत्र विकास कार्यक्रम है, इसके लिए 104 करोड़ रुपए रखे गए हैं। और जो भी हमारी सेंट्रल स्कीम है उनके जो बजट रखा गया है वो रखा गया है तीन हज़ार तीन सौ सतानवे करोड़ रुपए। What is the estimated growth rate of the economy of Himachal Pradesh during the financial year 2022-23? वित्तीय वर्ष 2022-23 के दौरान Himachal Pradesh की अर्थव्यवस्था की अनुमानित विकास दर कितनी है? ये जो है इकोनॉमिक सर्वे में भी डिस्कस किया गया था और मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने भी बताया कि जो 2022-23 के लिए हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी Himachal Pradesh की वो कितनी रही, वो रही 6.4%। और जो हमारा 2021-22 का सेशन था उसके दौरान जो है ये 7.6% रही थी। याद रखिएगा 2022-23 के लिए जो रही ये रही 6.4% और 2021-22 के लिए जो, जो हमारी ग्रोथ रेट रही वो रही 7.6%। According to the revised estimates of 2022-23, what is the total revenue receipts in 2022-23? 2022-23 के संशोधित अनुमान के अनुसार 2022-23 की कुल राजस्व प्राप्ति कितनी है, यानी कि जो रेवेन्यू रिसिप्ट है 2022-23 की वो कितनी है, वो है 38,945 करोड़ रुपए। तो जब बजट पेश किया गया उसमें पिछले साल का भी कुछ एस्टिमेट दिया गया, जैसे कि पिछले साल की जो रिवाइज एस्टिमेट के अनुसार जो हमारी राजस्व प्राप्तियां थी, रेवेन्यू रिसिप्ट थी, वो थी 38,945 करोड़ रुपए। और जो हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर था यानी कि राजस्व व्यय था, राजस्व खर्च था, वो था 45,115 करोड़ रुपए। और जो हमारे रेवेन्यू डेफिसिट था, जो हमारा घाटा था, वो था 6,170 करोड़ रुपए का। यानी कि हमने एक्सपेंडिचर यानी कि व्यय ज़्यादा किया है, 45,115 करोड़ रुपए व्यय किए हैं, और जो हमें प्राप्त हुए हैं वो है 38,945 करोड़ रुपए जो हैं प्राप्त हुए हैं। तभी तो हमें जो हमें घाटा हुआ, जो हमारा रेवेन्यू डेफिसिट हुआ, वो 6,170 करोड़ रुपए का हुआ। और ये जो है ये पिछले वित्तीय वर्ष की बात कही गई है, यानी कि 2022-23 की बात कही गई है। What is the estimated per capita income in Himachal Pradesh during the financial year 2022-23? वित्तीय वर्ष 2022-23 के दौरान Himachal Pradesh में प्रति व्यक्ति आय कितनी आंकी गई है? तो जो प्रति व्यक्ति आय है वो हो गई है दो हज़ार दो लाख बाईस हज़ार दो सौ सत्ताईस। ऑप्शन बी इसका आंसर है दो लाख बाईस हज़ार दो सौ सत्ताईस रुपये जो है वो प्रति व्यक्ति आय हो चुकी है Himachal Pradesh में।
और ये डाटा भी है, ये इकोनॉमिक सर्वे में दिया गया था मुख्यमंत्री के द्वारा और अभी जो बजट है उसमें भी ये फिर से अनाउंस किया गया। और 2022-23 के दौरान जो पर कैपिटा इनकम है यानी कि प्रति व्यक्ति आय जो है वो पिछले वर्ष के कंपैरिजन में, यानी कि जो हमारा 2021-22 का सेशन था उसके कंपैरिजन में 10.4% जो है इंक्रीज हुई है। उस समय थी ये दो लाख एक हज़ार दो सौ इकहत्तर रुपये और अभी जो हो चुकी है ये हो चुकी है दो लाख बाईस हज़ार दो सौ सत्ताईस रुपये। What is the estimated GDP of Himachal Pradesh for 2022-23? 2022-23 के लिए Himachal Pradesh की अनुमानित जीडीपी कितनी है? तो ये जो हमारी ये है एक लाख पचानवे हज़ार चार सौ चार करोड़ रुपए और 2022-23 के लिए जो एस्टिमेटेड जीडीपी लगाई गई वो लगाई गई एक लाख पचानवे हज़ार चार सौ चार करोड़ रुपए। Himachal Pradesh government will take effective steps to develop Himachal Pradesh as a green energy state by which date? Himachal Pradesh सरकार किस तारीख तक Himachal Pradesh को हरित ऊर्जा राज्य के रूप में विकसित करने के लिए प्रभावी कदम उठाएगी? तो 31 मार्च 2026 तक जो है Himachal Pradesh को ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाने का लक्ष्य रखा गया है और तब तक जो है इफेक्टिव स्टेप्स उठाए जाएंगे Himachal Pradesh सरकार के द्वारा। How much megawatt capacity of new solar power projects have been targeted to be set up in the 2023-24? 2023-24 में कितनी मेगावाट क्षमता की नई सौर ऊर्जा परियोजनाओं को शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है? तो 500 मेगावाट की नई सौर ऊर्जा परियोजनाएं जो हैं अगले वित्तीय वर्ष यानी कि 2023-24 में स्थापित की जाएंगी और ये लक्ष्य रखा गया है। How many panchayats in each district of the Himachal Pradesh will be developed as green panchayats on a pilot basis? Himachal Pradesh के प्रत्येक जिले में कितनी पंचायतों को पायलट आधार पर हरित पंचायतों के रूप में विकसित किया जाएगा? तो हर जिले में दो पंचायतों को जो है ग्रीन पंचायत के रूप में जो है वो विकसित किया जाएगा और यह भी पायलट बेसिस पर काम, काम जो है शुरू किया जाएगा। और ये जो पंचायत है इन्हें ग्रीन पंचायत बनाने के बाद जो है इनमें 500 किलोवाट से लेके 1 मेगावाट की कैपेसिटी तक सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है वो इंस्टॉल भी किए जाएंगे। A solar power based battery energy storage system project will be set up at which place to strengthen the power supply system? बिजली आपूर्ति प्रणाली को मजबूत करने के लिए सौर ऊर्जा आधारित battery energy storage system project किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? ये जो है चंबा के पांगी में स्थापित किया जाएगा। याद रखिएगा, चंबा के पांगी में battery energy storage system project जो है ये स्थापित किया जाएगा। The youth of the Himachal Pradesh will be given how much subsidy to set up a solar power project for capacity ranging from 250 kilowatt to 2 megawatt on their own land or leased land. Himachal Pradesh के युवाओं को अपनी भूमि या पट्टे की भूमि पर 250 किलोवाट से लेकर 2 मेगावाट तक की क्षमता वाली सौर ऊर्जा परियोजनाएं स्थापित करने के लिए कितनी सब्सिडी दी जाएगी? तो 40% की यानी कि 40% जो है सब्सिडी दी जाएगी हिमाचल सरकार के द्वारा। अगर कोई भी यूथ है Himachal Pradesh का, वो अपनी भूमि पर या फिर लीज ली हुई भूमि पर 250 किलोवाट से लेकर 2 मेगावाट तक का सोलर प्रोजेक्ट जो है इंस्टॉल करना चाहता है।
In the first phase, how many national and state highways will be developed as green corridor for electric vehicles? पहले चरण में कितने राष्ट्रीय और राज्य राजमार्गों को इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए ग्रीन कॉरिडोर के रूप में विकसित किया जाएगा? तो छः जो हैं इसे सेलेक्ट किए गए हैं और ये छः नेशनल और स्टेट हाईवे मिला के होंगे जिन्हें कि ग्रीन कॉरिडोर जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए डेवलप किया जाएगा। और ये जो छः हैं इनमें जो पहला है वो है परवाणु से लेकर नूरपुर तक का, और इसमें रूट जो कवर किया जाएगा वो परवाणु, नालागढ़, ऊना, हमीरपुर, देहरा, अंब, मुबारकपुर, संसारपुर, टेरेस और नूरपुर। दूसरा है पौंटा से लेकर शिमला तक, इसमें जो रूट होगा वो पौंटा, नाहन, सोलन और शिमला ये कवर किया जाएगा। तीसरा है परवाणु से लेकर लोसर तक, और इसमें जो रूट कवर किया जाएगा वो परवाणु, सोलन, शिमला, रामपुर, पियो, पूह, ताबू, काजा और लोसर। नेक्स्ट है वो है शिमला से लेकर चंबा तक, और रूट जो होगा वो बाया बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, नूरपुर और बनीखेत होगा। नेक्स्ट है मंडी से लेकर पठान पठानकोट तक, और इसमें जो रूट कवर किया जाएगा बाया जोगिंदर नगर, पालमपुर, धर्मशाला और कांगड़ा। और लास्ट जो है वो है कीर्तपुर से लेके जिंगजिंग बार तक, और इसमें जो रूट कवर किया जाएगा वो बिलासपुर, मंडी, कुल्लू, मनाली और केलोंग, ये जो रूट जो है कवर किया जाएगा। The private bus operators will be given subsidy of how much with the maximum limit of rupees fifty lakh for the purchase of e-buses. निजी बस ऑपरेटरों को ई बसों की खरीद के लिए अधिकतम 50 लाख रुपए की सीमा तक कितनी सब्सिडी दी जाएगी? तो इन्हें जो है 50 परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी। देखिए, अगर Himachal Pradesh में कोई प्राइवेट बस ऑपरेटर है, निजी बस ऑपरेटर हैं, वो अगर ई बसेस खरीदना चाहते हैं, इलेक्ट्रिक बसेस खरीदना चाहते हैं और मैक्सिमम लिमिट 50 लाख की रखी गई है, तो इसमें जो है इनकी 50 परसेंट की सब्सिडी इन्हें प्रदान की जाएगी। इसके अलावा कोई प्राइवेट ट्रक ऑपरेटर है, अगर वो ई ट्रक यानी कि इलेक्ट्रिक ट्रक खरीदना चाहते हैं तो उन्हें भी मैक्सिमम लिमिट 50 लाख रुपए तक जो है 50 परसेंट की सब्सिडी प्रदान की जाएगी। और अगर कोई निजी क्षेत्र का प्राइवेट ऑपरेटर जो है वो चार्जिंग स्टेशन स्थापित करना चाहता है तो उसे भी 50 परसेंट की सब्सिडी प्रदान की जाएगी हिमाचल सरकार के द्वारा। A new e bus depot will be set up at which place in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में किस स्थान पर एक नया ई बस डिपो स्थापित किया जाएगा? तो ये जो है हमीरपुर के नदौन में स्थापित किया जाएगा। और नदौन जो है ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है हमारे Himachal Pradesh के Chief Minister Sukhwinder Singh Sukhu की। इसके अलावा जो हमारा एच आर टी सी है यानी कि हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन है, वर्तमान में इनके द्वारा 75 ई बसेज यानी कि पचहत्तर ई बसेज चलाई गई हैं और 50 जो है ई टैक्सी जो है चलाई जा रही हैं। और अभी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने ये अनाउंस किया है कि जो 1500 डीजल बसेज हैं Himachal Pradesh की एच आर टी सी की, उन्हें इलेक्ट्रिक बसेज में जो है चेंज किया जाएगा और इसके लिए 1000 करोड़ रुपए जो है वो भी खर्च किया जाएगा। और पहली फेज़ में जो है एक नया ई बस डिपो बनाया जाएगा और ये बनाया जाएगा नदौन में। और जो शिमला का लोकल डिपो है इसे जो है ई बस डिपो में भी कन्वर्ट किया जाएगा।
With the help of which bank Himachal Pradesh power sector development programme will be launched costing rupees two thousand crore. किस बैंक की मदद से हिमाचल प्रदेश विद्युत क्षेत्र विकास कार्यक्रम 2000 करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया जाएगा? तो ये जो है वर्ल्ड बैंक की सहायता से किया जाएगा। वर्ल्ड बैंक की सहायता से हिमाचल प्रदेश विद्युत क्षेत्र विकास कार्यक्रम यानी कि जो भी हमारा विद्युत क्षेत्र है उसमें जो है डेवलपमेंट की जाएगी और इसके लिए 2000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और ये वर्ल्ड बैंक की सहायता से कार्य किया जाएगा। How many crore will be spent on construction and development of heliports during 2023-24? 2023-24 के दौरान हेलीपोर्ट के निर्माण और विकास पर कितने करोड़ खर्च किए जाएंगे? तो 30 करोड़ रुपए जो है खर्च किए जाएंगे हेलीपोर्ट के निर्माण के लिए हिमाचल प्रदेश में और ये जो है वित्तीय वर्ष 2023-24 में खर्च किए जाएंगे। Which district will be developed as tourism capital of Himachal Pradesh? किस जिले को हिमाचल प्रदेश की पर्यटन राजधानी के रूप में विकसित किया जाएगा? ये तो सभी को पता ही होगा कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट है ये, तो ये है कांगड़ा। कांगड़ा को जो है टूरिज्म कैपिटल के रूप में विकसित किया जाएगा हिमाचल प्रदेश की। A large zoo will be made at which place in Kangra district at a total cost of rupees three hundred crore. 300 crore रुपए की कुल लागत से कांगड़ा जिले के किस स्थान पर एक बड़ा चिड़ियाघर बनाया जाएगा? ये भी सभी को पता ही होगा और जिनको नहीं पता वो मैं बता दूं कि कांगड़ा के बनखंडी में जो है 300 करोड़ रुपए की लागत से एक बहुत बड़ा जू जो है चिड़ियाघर जो है बनाया जाएगा। Center of Excellence in Tourism and Hospitality Sectors is being set up at which place? Estimated cost of rupees 68 crore under the Himachal Pradesh Skill Development Program. Himachal Pradesh कौशल विकास कार्यक्रम के तहत अट्ठासठ करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से किस स्थान पर पर्यटन और आतिथ्य क्षेत्रों में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? ये जो है सोलन के वांकना घाट में स्थापित किया जाएगा। तो याद रखिएगा, सोलन के वांकना घाट में अट्ठासठ करोड़ रुपए की लागत से centre of excellence in tourism and hospitality ये जो है स्थापित किया जाएगा और इसे जो है हिमाचल प्रदेश कौशल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत स्थापित किया जाएगा। How much budget has been proposed for health sector? स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए कितना बजट प्रस्तावित किया गया है? हमने पहले डिस्कस भी किया, सभी को इकट्ठे डिस्कस किया था और अब इंडिविजुअली एज ए क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। तो जो हेल्थ सेक्टर है उसके लिए तीन हज़ार एक सौ उनतालीस करोड़ रुपए जो है ये प्रपोज किए गए हैं, ये प्रस्तावित किए गए हैं। One health institution in each legislative assembly constituency will be developed as which of the following? प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में एक स्वास्थ्य संस्थान निम्नलिखित में से किसके रूप में विकसित किया जाएगा? तो ये जो है आदर्श स्वास्थ्य संस्थान के रूप में विकसित किया जाएगा। इनकी जो भी एक एक विधानसभा क्षेत्र है हिमाचल प्रदेश का, टोटल जो है वो 68 है और उनमें से सभी विधानसभा क्षेत्रों में एक हेल्थ इंस्टीट्यूशन को आदर्श स्वास्थ्य संस्थान के रूप में विकसित किया जाएगा।
Centre of excellence for cancer care will be established in which medical college? किस मेडिकल कॉलेज में कैंसर केयर के लिए एक उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो ये जो है हमीरपुर का doctor Radhakrishnan government medical college, वहाँ पर जो है कैंसर केयर के लिए जो है एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है यानी कि उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। इसके लिए इसके अलावा जो है न्यूक्लियर मेडिसिन डिपार्टमेंट भी वो भी स्थापित किया जाएगा इसी हॉस्पिटल में, यानी कि doctor Radhakrishnan government medical college जो है हमीरपुर में, वहाँ पर न्यूक्लियर मेडिसिन डिपार्टमेंट भी स्थापित किया जाएगा। और वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए जो बजट रखा गया है इसको स्थापित करने के लिए वो रखा गया है 50 करोड़ रुपए का। For procurement of quality medicines, machinery and equipment with latest technology, which services commission corporation will be established in Himachal Pradesh? नवीनतम तकनीक के साथ गुणवत्तापूर्ण दवाइयाँ, मशीनरी और उपकरण की खरीद के लिए Himachal Pradesh में कौन सा सेवा निगम स्थापित किया जाएगा? ये होगा Himachal Pradesh medical service corporation. तो Himachal Pradesh में जो भी गुणवत्तापूर्ण दवाइयाँ हैं, मशीनरी हैं, उपकरण हैं, मेडिकल डिवाइसेस हैं, उनकी खरीद के लिए Himachal Pradesh medical service corporation की स्थापना की जाएगी। To encourage students to participate in sports, the diet money of players living in sports hostels will be increased from rupees 120 per day to how much rupees? छात्रों को खेलों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए खेल छात्रावासों में रहने वाले खिलाड़ियों की आहार राशि 120 रुपये से प्रतिदिन बढ़ाकर कितने रुपए की जाएगी? तो अब इन्हें 240 रुपये पर डे जो है आहार राशि के रूप में दिया जाएगा, यानी कि जो डाइट मनी है अब उसे बढ़ा दिया गया है, पहले 120 रुपये था, अब उसे 240 रुपये पर डे कर दिया गया है। अच्छा, आप इनकी इमेज देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिएगा कि ये कौन है और ये क्यों इतना फेमस हुए हैं, मतलब इन्होंने मेडल जीता है, किस में मेडल जीता है और कब मेडल जीता है इन्होंने। How much budget has been proposed for education sector? शिक्षा क्षेत्र के लिए कितना बजट प्रस्तावित किया गया है? यह है 8,828 करोड़ रुपए। जो एजुकेशन सेक्टर है उसके लिए 8,828 करोड़ रुपए जो है प्रस्तावित किए गए हैं। How much budget has been proposed for technical education? तकनीकी शिक्षा के लिए कितना बजट प्रस्तावित किया गया है? यह है 361 करोड़ रुपए। टेक्निकल एजुकेशन के लिए 361 करोड़ रुपए जो है प्रस्तावित किए गए हैं। Which principle will be followed under Mukhyamantri Sukhashray Yojana? मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना के अंतर्गत किस सिद्धांत का पालन किया जाएगा? इस सिद्धांत का नाम रखा गया है सरकार ही माता सरकार ही पिता। तो सरकार ही माता सरकार ही पिता, इस सिद्धांत का पालन किया जाएगा और ये जो किया जाएगा ये मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना के अंतर्गत किया जाएगा। और इसके अलावा ये जो हमारी मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना है इसके अंतर्गत जो 27 साल की उम्र तक के जो बच्चे हैं, जो लोग हैं, उन्हें कवर किया जाएगा और इसका प्रोविज़न रखा गया है 101 करोड़ रुपए का।
How much subsidy will be given to 20,000 meritorious girl student above 18 years of age studying in government institutions to buy electric scooty? सरकारी संस्थानों में पढ़ने वाली 18 वर्ष से अधिक आयु की 20,000 मेधावी छात्राओं को इलेक्ट्रिक स्कूटी की खरीदने के लिए कितनी सब्सिडी दी जाएगी? तो पच्चीस हज़ार रुपये की जो है सब्सिडी दी जाएगी। जो भी 18 साल से ऊपर की मेधावी छात्राएं हैं 20,000 जो होंगी और उन्हें जो है इलेक्ट्रिक स्कूटी खरीदने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये की सब्सिडी प्रदान की जाएगी हिमाचल सरकार के द्वारा। Which scheme will be started for poor children of the state who are unable to pursue higher and professional studies? राज्य के गरीब बच्चे जो उच्च और व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त करने में असमर्थ हैं उनके लिए कौन सी योजना शुरू की जाएगी? इसका नाम रखा गया है मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना। तो मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत जो भी गरीब बच्चे हैं जो कि उच्च और व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त करने में असमर्थ हैं उनके लिए कार्य किया जाएगा। Which Abhiyan will be started under which children will be made aware of various provisions of the Protection of Children from Sexual Offences Act 2012, that is POCSO Act. कौन सा अभियान शुरू किया जाएगा जिसके तहत बच्चों को यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण अधिनियम 2012 के विभिन्न प्रावधानों से अवगत कराया जाएगा? तो इस अभियान का नाम रखा गया है मुख्यमंत्री सुरक्षित बचपन अभियान। तो मुख्यमंत्री सुरक्षित बचपन अभियान के अंतर्गत जो भी हमारा पॉक्सो एक्ट है 2012 का, उसके जो भी प्रावधान है वो बच्चों को बताए जाएंगे। इसके अलावा नशीली दवाओं और मादक द्रव्यों के सेवन के दुष्प्रभावों को कम करने के लिए जो हमारे हिमाचल के युवा हैं उनमें जागरूकता प्रदान करने के लिए नशा एवं मादक पदार्थ मुक्त हिमाचल अभियान भी शुरू किया जाएगा। इसका नाम याद रखिएगा, नशा एवं मादक पदार्थ मुक्त हिमाचल अभियान। ये ऊपर इंग्लिश में लिखा गया है और ये यहाँ पे हिंदी में लिखा गया है। How much budget has been proposed for rural development and Panchayati Raj? ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज के लिए कितना बजट प्रस्तावित किया गया है? यह है एक हज़ार नौ सौ सोलह करोड़ रुपए। एक हज़ार नौ सौ सोलह करोड़ रुपए जो है ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज के लिए प्रस्तावित किया गया है इस बार के बजट में। How much budget has been proposed for social security and welfare of women, children and other weaker sections? महिला, बाल एवं अन्य कमजोर वर्गों की सामाजिक सुरक्षा एवं कल्याण हेतु कितना बजट प्रस्तावित किया गया है? ये है दो हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपए का। Which area based integrated and comprehensive agriculture development scheme will be started in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में कौन सी क्षेत्र आधारित एकीकृत और व्यापक कृषि विकास योजना शुरू की जाएगी? इसका नाम रखा गया है हिम उन्नति। हिम उन्नति योजना जो है ये जो है क्षेत्र आधारित एकीकृत और व्यापक कृषि विकास योजना होगी। और जो भी जीका के यानी कि जापान इंटरनेशनल कॉरपोरेशन एजेंसी के हिमाचल में प्रोजेक्ट चलाए गए हैं और जो फेज़ टू में प्रोजेक्ट चले गए चले हुए हैं उन्हें भी इनमें एडअप कर दिया जाएगा। और ये भी याद रखिएगा, हिम उन्नति के लिए जो है 150 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है 2023-24 के फाइनेंशियल ईयर के लिए। बजट भी याद रखिएगा, ये नई योजना शुरू की गई है, इसका नाम है हिम उन्नति।
Which scheme will be launch to develop milk based economy in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में दूध आधारित अर्थव्यवस्था को विकसित करने के लिए कौन सी योजना शुरू की जाएगी? काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस योजना का नाम है हिमगंगा योजना। और हिमगंगा योजना जो है इसके लिए 500 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है इस बार के बजट में। In how many districts of Himachal Pradesh HP government will develop 6000 hectare area for horticulture under HP Shiva project? Himachal Pradesh सरकार एचपी शिवा परियोजना के तहत कितने जिलों में बागवानी के लिए 6000 हेक्टेयर क्षेत्र का विकास करेगी? तो सात जिले जो है सिलेक्ट किए गए हैं और ये सात जिले हैं बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, मंडी, सिरमौर, सोलन और ऊना। यहाँ पर जो है एचपी शिवा प्रोजेक्ट के अंतर्गत अगले पाँच वर्षों में एक हज़ार दो सौ बानवे करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और छः हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र जो है वहाँ पर विकास किया जाएगा। In how many places grading slash packaging houses and cold stores will be set up in association with farmer producer organisation? किसान उत्पादक संगठन के सहयोग से कितने स्थानों पर ग्रेडिंग और पैकिंग हाउस और कोल्ड स्टोर स्थापित किए जाएंगे? तो आठ जगह पर जो है ग्रेडिंग, पैकेजिंग हाउसेज और कोल्ड स्टोर जो है स्थापित किए जाएंगे और ये जो है फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर किए जाएंगे। और ये आठ जगह जो है, एक है किन्नौर की भावनगर, दूसरा है चिड़गांव का सदांशु, तीसरा है जुब्बल का अणु और चौथा है हमारा शिमला का चौपाल, पांचवा है सोलन का जाबली, छठा है मंडी का सुंदरनगर, उसके बाद है रामपुर का दत्तनगर और उसके बाद जो लास्ट है वो शिमला का है खड़ा पत्थर। ये जो आठ जगह है वहाँ पर ग्रेडिंग, पैकेजिंग हाउसेज और कोल्ड स्टोर जो है स्थापित किए जाएंगे। To facilitate the training of farmers associated with the fish farming, a carp farm will be set up at which place at a cost of rupees five crore? मत्स्य पालन से जुड़े किसानों के प्रशिक्षण की सुविधा के लिए पाँच करोड़ की लागत से किस स्थान पर एक कार्प फार्म स्थापित किया जाएगा? तो जो कार्प फार्म है ये ऊना के गगरेट में स्थापित किया जाएगा और पाँच करोड़ रुपए की लागत से स्थापित किया जाएगा। The daily wages of MNREGA workers will be increased from rupees two hundred twelve to how much rupees? MNREGA मजदूरों की दैनिक मजदूरी दो सौ बारह रुपये से बढ़ाकर कितने रुपए की जाएगी? ये जो है दो सौ चालीस रुपये कर दी जाएगी। और इसके अलावा जो हमारा जनजातीय क्षेत्र है, ट्राइबल एरियाज़ है, वहाँ पर जो है जो मनरेगा की दिहाड़ी है उसे जो है दो सौ छियासठ रुपये से बढ़ाकर दो सौ चौरानवे रुपये कर दिया जाएगा। To provide a platform for marketing and sale of the products of the self help groups, how many Him Ira model shops will be opened? स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों के विपणन और बिक्री के लिए एक मंच प्रदान करने के लिए कितनी हिम ईरा मॉडल शॉप खोली जाएंगी? तो पचास हिम ईरा मॉडल शॉप खोली जाएंगी, जहां पर जो हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं Himachal Pradesh के, उनके जो भी प्रोडक्ट हैं, जो भी उत्पाद बना रहे हैं, उन्हें बेचा भी जा सके और उनकी मार्केटिंग भी की जा सके।
अंडर मुख्यमंत्री लघु दुकानदार कल्याण योजना how much subsidy will be given on the interest on the loan up to rupees fifty thousand. मुख्यमंत्री लघु दुकानदार कल्याण योजना के तहत पचास हज़ार रुपये तक के ऋण पर ब्याज पर कितनी सब्सिडी दी जाएगी? तो पचास प्रतिशत की सब्सिडी जो प्रदान की जाएगी और ये जो है मुख्यमंत्री लघु दुकानदार कल्याण योजना के अंतर्गत दी जाएगी। और इसमें जो है जैसे कि हमारे टेलर यानी कि दर्जी, बार्बर यानी कि नाई, tea stall owners, street vendors, किराना शॉप्स, जो भी लघु दुकानदार है उन्हें सभी को कवर किया जाएगा। How many Amrit Sarovars will be made in Himachal Pradesh by fifteenth August 2023, of which 760 have been completed? 15 अगस्त 2023 तक Himachal Pradesh में कितने अमृत सरोवर बनेंगे जिनमें से 760 जो है पूरे हो चुके हैं? तो टोटल 1800 बनाए जाएंगे और ये जो है लास्ट डेट रखी गई है 15 अगस्त 2023 और इनमें से 760 पूरे हो चुके हैं और 1800 बनाए जाएंगे। इनकी टोटल जो है लिस्ट जो है 1800 की कंप्लीट करनी है और 760 जो है ये बन चुके हैं। In collaboration with the Government of India, a new town will be set up at which place in Shimla district by HIMUDA? Bharat सरकार के सहयोग से हिमुडा द्वारा शिमला जिले में किस स्थान पर एक नया शहर स्थापित किया जाएगा? शिमला के जेठिया देवी में जो है एक नया टाउन स्थापित किया जाएगा और इसे हिमुडा और भारत सरकार मिलकर स्थापित करेंगी। How many new herbal gardens will be set up in collaboration with Rural Development, Panchayati Raj, Education and Forest Departments? ग्रामीण विकास, पंचायती राज और शिक्षा और वन विभागों के सहयोग से कितने नए हर्बल गार्डन स्थापित किए जाएंगे? टोटल 500 जो है नए हर्बल गार्डन स्थापित किए जाएंगे और इसमें हमारा जो ग्रामीण विकास, पंचायती राज, शिक्षा और वन विभाग है, इन चार डिपार्टमेंटों के सहयोग से जो है ये नए हर्बल गार्डन जो है स्थापित किए जाएंगे। With the help of which bank, a project of rupees 817 crore will be implemented to improve drinking water supply schemes in Manali and Palampur? Manali और पालमपुर में पेयजल आपूर्ति योजनाओं में सुधार के लिए किस बैंक की सहायता से 817 करोड़ रुपए की परियोजना लागू की जाएगी? तो ये है डेवलपमेंट बैंक ऑफ फ्रांस, जो फ्रांस का डेवलपमेंट बैंक है, उसकी मदद से जो हमारा मनाली और पालमपुर है वहाँ पर जो भी पेयजल आपूर्ति योजना है यानी कि ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई स्कीम्स है उनको इम्प्रूव किया जाएगा और इसके लिए 817 करोड़ रुपए का परिव्यय जो है बजट जो है रखा गया है। अंडर न्यू स्कीम मुख्यमंत्री सड़क एवं रखरखाव योजना, how much amount will be spent in 2023-24? नई योजना मुख्यमंत्री सड़क एवं रखरखाव योजना के अंतर्गत वर्ष 2023-24 में कितनी राशि व्यय की जाएगी? 200 करोड़ रुपए की जो राशि है वो व्यय की जाएगी और योजना का नाम भी याद रखिएगा क्योंकि नई योजना है, यह है मुख्यमंत्री सड़क एवं रखरखाव योजना।
For promoting one district one product concept which mall will be established in Himachal Pradesh? एक जिला एक उत्पाद की अवधारणा को बढ़ावा देने के लिए Himachal Pradesh में कौन सा मॉल स्थापित किया जाएगा? इसका नाम रखा जाएगा यूनिटी मॉल। तो Himachal Pradesh में यूनिटी मॉल स्थापित किया जाएगा और जो हमारे Himachal Pradesh के जीआई प्रोडक्ट हैं, जो भी Himachal Pradesh के लोगों के द्वारा हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट बनाए गए हैं और जो अदर स्टेट के हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट होंगे, उन सभी को इसी मॉल में बेचा भी जाएगा और इनकी एग्जीबिशन भी की जाएगी। और इससे जो है, जो हमारा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट है उसे भी प्रमोट किया जाएगा। तो याद रखिएगा यूनिटी मॉल Himachal Pradesh में खोला जाएगा। With the cost of rupees ten crore a bus port will be built at which place? दस करोड़ रुपए की लागत से किस स्थान पर बस पोर्ट का निर्माण किया जाएगा? तो ये किया जाएगा हमीरपुर में। हमीरपुर में एक बस पोर्ट बनाया जाएगा और ये बनाया जाएगा दस करोड़ रुपए की लागत से। How much hectare land will be selected in all the twelve districts under the Mukhyamantri Green Cover Mission for plantation of eco friendly species? पर्यावरण अनुकूल प्रजातियों के वृक्षारोपण के लिए मुख्यमंत्री ग्रीन कवर मिशन के तहत सभी बारह जिलों में कितनी हेक्टेयर भूमि का चयन किया जाएगा? दो सौ पचास हेक्टेयर भूमि जो है वो चयन की जाएगी सभी बारह जिलों में। और इसमें जो है हमारी एक स्कीम है, उसका नाम है मुख्यमंत्री ग्रीन कवर मिशन। इसके अंतर जो अंतर्गत जो है जो भी हमारे पर्यावरण अनुकूल प्रजातियां हैं उनकी प्लांटेशन की जाएगी, उस तरह के पौधे लगाए जाएंगे। याद रखिएगा दो सौ पचास हेक्टेयर जो है वो चयन की जाएगी सभी बारह जिलों में, यानी कि एक एक बारह जिले में जो है एक एक जिले में जो है दो सौ पचास हेक्टेयर भूमि जो है वो चयन की जाएगी। JICA, that is Japan International Cooperation Agency project is being implemented in how many districts of Himachal Pradesh? JICA परियोजना Himachal Pradesh के कितने जिलों में कार्यान्वित की जा रही है? ये जो है सात जिलों में इम्प्लीमेंट की जा रही है और ये है शिमला, बिलासपुर, मंडी, कुल्लू, कांगड़ा, किन्नौर और लाहौल स्पीति। और इसके अलावा जो जाइका के अंतर्गत जो प्लांटेशन की जाएगी वो दो हज़ार हेक्टेयर भूमि पर की जाएगी। The pattal used as a plate in Himachali Dham is made from the leaves of which tree for which a research center will be established? Himachali Dham में थाली के रूप में प्रयुक्त होने वाला पत्तल किस पेड़ के पत्तों से बनाया जाता है जिसके लिए एक अनुसंधान केंद्र भी स्थापित किया जाएगा? ये जो है टॉर के पत्तों से बनाया जाता है। आप देख सकते हैं ये वो पत्तल है जो कि हिमाचली धाम में उपयोग किया जाता है और इन पत्तलों के लिए जो है एक रिसर्च सेंटर भी स्थापित किया जाएगा Himachal Pradesh में। All the sections of HP Secretariat will be connected to e-office from which date? Himachal Pradesh सचिवालय के सभी खंड किस तारीख से ई ऑफिस से जुड़ जाएंगे? ये जो है एक जुलाई दो हज़ार तेईस से जो है Himachal Pradesh जो सचिवालय है यानी कि एचपी सेक्रेटरीट जो है उसके जितने भी सेक्शंस हैं सभी को जो है ई ऑफिस से जोड़ दिया जाएगा।
To have relevant data of the families on a single platform which registry will be started in Himachal Pradesh. परिवारों का संबंधित डाटा एक ही प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध कराने के लिए Himachal Pradesh में कौन सी रजिस्ट्री शुरू की जाएगी? इसका नाम रखा गया है हिम परिवार। तो हिम परिवार के अंतर्गत जो भी परिवारों से संबंधित डाटा है उसे एक ही प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करवा दिया जाएगा। इसके अलावा ये भी बजट में अनाउंसमेंट की गई है कि पहले Himachal Pradesh में जो थे पाँच हज़ार लोक मित्र केंद्र थे, अब इन्हें बढ़ाकर छः हज़ार कर दिया जाएगा। याद रखिएगा छः हज़ार जो है लोक मित्र केंद्र कर दी जाएंगे अब Himachal Pradesh में, पहले ये पाँच हज़ार थे। A high tech earthquake laboratory cum data analysis centre will be set up at which place? एक हाईटेक भूकंप प्रयोगशाला सह डाटा विश्लेषण केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? इसे कांगड़ा और हमीरपुर में स्थापित किया जाएगा। तो कांगड़ा और हमीरपुर में hi tech earthquake laboratory cum data analysis centre जो है इसे स्थापित किया जाएगा। यहाँ पर जो है भूकंप से जो भी जानकारी है, भूकंप की जो भी जानकारी है वो सारी सारी दी जाएगी और उसका विश्लेषण भी किया जाएगा। इसके अलावा जो हमारा लाहौल स्पीति और किन्नौर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर डोपलर रडार भी स्थापित किए जाएंगे। याद रखिएगा लाहौल स्पीति और किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में डोपलर रडार भी स्थापित किए जाएंगे। अच्छा, एक क्वेश्चन है, उसका आंसर दीजिएगा। हाल ही में जो है डोपलर रडार जो है कहाँ स्थापित किए गए हैं Himachal Pradesh में? Himachal Pradesh में जो डोपलर रडार हैं वो दो जगह स्थापित किए गए हैं अभी रिसेंटली, तो वो कहाँ कहाँ किए गए हैं उन दोनों जगह का नाम लिखिएगा। How much milk cess per bottle will be imposed on liquor sold in Himachal Pradesh which will fetch rupees hundred crore every year? Himachal Pradesh में बेची जाने वाली शराब पर प्रति बोतल कितना मिल्क सेस लिया जाएगा जिससे हर साल जो है सौ करोड़ रुपए मिलेंगे, यानी कि सौ करोड़ रुपए की हर साल की कमाई होगी हिमाचल सरकार की। और दस रुपये जो है मिल्क सेस लिया जाएगा एक शराब की बोतल के ऊपर। तो याद रखिएगा मिल्क सेस के रूप में दस रुपये जो है लगाए जाएंगे, यानी कि जो शराब जो है महंगी हो जाएगी Himachal Pradesh में। और इन दस रुपये से जो है एक साल में हिमाचल सरकार को सौ करोड़ रुपए का जो है ये जो है फ़ायदा मिलेगा। Which Utsav will be organized in major cities of different states in the country to showcase art and culture of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh की कला और संस्कृति को प्रदर्शित करने के लिए देश के विभिन्न राज्यों के प्रमुख शहरों में कौन सा उत्सव आयोजित किया जाएगा? इसका नाम होगा हिमाचल उत्सव। भारत के और Himachal Pradesh के अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग शहरों पर जो है हिमाचल उत्सव का आयोजन किया जाएगा और वहाँ पर Himachal Pradesh की कला और संस्कृति को प्रदर्शित किया जाएगा और इसका नाम होगा हिमाचल उत्सव। अब डिस्कस करते हैं आपके फेवरेट सेक्शन के बारे में। ये है हमारा गवर्नमेंट जॉब्स का सेक्शन। तो बजट में अनाउंस किया गया है कि दो सौ दस पोस्ट जो है वो पंचायत सेक्रेटरी की यानी कि पंचायत सचिव की लाई जाएंगी और एक सौ चौंसठ पोस्ट जो है वो टेक्निकल असिस्टेंट की, जो हमारे पंचायत में टेक्निकल असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट रहती है उसमें एक सौ चौंसठ पोस्ट जो है वो भरी जाएंगी। इसके अलावा जल शक्ति विभाग के जैसे कि parafitter, pump operator, multi task worker, इस तरह की जो भी रिक्वायरमेंट है उसमें लगभग पाँच हज़ार पोस्ट जो हैं ये फिलअप की जाएंगी।
इसके अलावा ये भी अनाउंस किया गया है कि लगभग पच्चीस हज़ार फंक्शनल पोस्ट जो है वो क्रिएट की जाएंगी और इतनी वैकेंसीज निकाली जाएंगी। जैसे कि हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट है उसमें भी doctor, nurses, special doctor, radiographers, OT assistant, lab technician, pharmacist, MRI technician, ECG technician, technicians, faculty medical colleges में। जो हमारे टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है वहाँ पर टीचर और इंस्ट्रक्टर, एजुकेशन डिपार्टमेंट में teachers, police constable, revenue department जैसे कि अलाइड सर्विस, इसके फॉर्म फिल किए जाएंगे। और जो हमारा एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट है वहाँ पर डॉक्टर और अदर वर्कर की जो रिक्वायरमेंट है वो फिलअप की जाएगी। जो हमारी अर्बन लोकल बॉडीज़ है जैसे कि हमारा नगर निगम है, हमारी नगर परिषद है और जो हमारे पंचायत सेक्रेटरी हैं, टेक्निकल असिस्टेंट है, वो सभी फिलअप किए जाएंगे। जल शक्ति विभाग में अभी हमने डिस्कस किया कि जैसे कि parafitter, pump operator, multitask worker, ये भी पोस्ट जो है फिलअप की जाएंगी। और वेरियस डिपार्टमेंट में क्लर्क की पोस्ट भी फिल की जाएगी और आपकी पूरी फेवरेट जो है जे ओ I T की पोस्ट ये भी फिलअप की जाएगी। तो काफ़ी पोस्ट जो है, काफ़ी वैकेंसी जो है Himachal Pradesh में निकाली जाएंगी, ये बजट में अनाउंस किया गया है। और अभी रिसेंटली मीटिंग भी थी, बच्चों ने जो एक आंदोलन वगैरह किया था, एक मार्च निकाला था शिमला में, और उन्होंने डिस्कस भी किया मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ कि कब तक फॉर्म जो है फिल किए जाएंगे और कब तक एग्ज़ाम लिए जाएंगे। तो ऐसा आश्वासन दिया गया है कि 15 अप्रैल से जो है Himachal Pradesh में जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे। 15 अप्रैल 2023 से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए क्योंकि 15 अप्रैल के लिए हार्डली अभी एक महीना भी नहीं रहा। तो 15 अप्रैल से जो है उससे पहले पहले फॉर्म भी फिल किए जाएंगे और 15 अप्रैल से जो है जो आपके रिक्रूटमेंट जो है स्टार्ट कर दी जाएगी। तो ये थी हमारी Himachal Budget की डिस्कशन। पूरी की पूरी डिस्कशन जो थी हमने MCQ फॉर्मेट में कर ली है। काफ़ी इंपॉर्टेंट MCQ हैं, लगभग हमने 75 MCQ इसमें डिस्कस किए हैं। और इस सेशन की जो पीडीएफ है, दोनों पीडीएफ मैं शेयर करूंगा। एक आपको जो ओरिजिनल जो, अ, हमारी सरकार द्वारा दी गई है पीडीएफ, वो भी मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, और जो इन क्वेश्चंस की पीडीएफ है वो भी मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। और जो टेलीग्राम चैनल का नाम है वो है HIMACHAL SUCCESS BOOK। इसको सर्च कीजिएगा टेलीग्राम पर और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। So thanks for watching video, do like, share and subscribe my channel.